आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि play store ki id kaise bana सकते हैं। अगर आपने नया फ़ोन अभी ख़रीदा है और play store ki id बनाना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हैं, आज की वीडियो में आपको वहीं बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को ज़रा ध्यान से देखना है और पूरी वीडियो को देखना। आप लोग करते क्या हैं, पूरी वीडियो नहीं देखते। जब पूरी वीडियो नहीं देखोगे भाई समझ में नहीं आएगा। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। चलो, play store नया आपने फ़ोन खरीद लिया है, अब play store ki id बनाने के लिए सिंपल से आपको क्या करना है, play store एप्लीकेशन को ओपन कर लेना, जो सभी के मोबाइल में मिलेगा। नया फ़ोन खरीदा तभी आपको play store मिलेगा, अगर आपके पास पुराना फ़ोन है तब भी आपको play store ज़रूर मिलेगा। play store को ओपन करेंगे। जैसे हम play store को ओपन करेंगे, हमारी तो आईडी बनी हुई है। अगर आप अपनी आईडी बनाना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हैं, सिंपल से जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा ऐड अनदर अकाउंट का, या ऐड अकाउंट का ऑप्शन दिखाई दे सकता है। ठीक, सिंपल से इस पर आपको क्लिक करना है। ऐड अकाउंट का ऑप्शन दिखाई दे सकता है, ऐड अनदर अकाउंट का ऑप्शन नहीं दिखाई देगा क्योंकि आपने कोई अकाउंट ऐड किया नहीं है। मेरे अकाउंट ऐड हैं इसलिए मेरे में ऐड अनदर अकाउंट दिखाई दे रहा है। ठीक, उसके बाद आपको गूगल पे क्लिक कर देना है। जैसे आप गूगल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे चेकिंग इन्फो होगा और यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट लॉक कर मांगता लगा देना, नहीं मांगता तो कोई बात नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी मेल आईडी आप बनाना चाहते हैं सिंपल से क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे। क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद फॉर my personal use, अपने पर्सनल यूज के लिए बनाना चाह रहे हैं, फॉर वर्क और माई बिजनेस, या बिजनेस के लिए बनाना चाह रहे हैं। मैं अपने पर्सनल यूज के लिए बना रहा हूँ। सिंपल से my for my personal use पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डाल देना होगा, जो भी आपका नेम है वो नेम डाल देंगे। सर नेम डालना चाहें डालें, वरना कोई बात नहीं। देन आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद अब यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन में अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना और जेंडर आपका क्या है वो सेलेक्ट कर लेना। चलिए मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे आपका जेंडर क्या है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक, डेट ऑफ बर्थ मैंने सेलेक्ट कर ली, जेंडर सेलेक्ट कर लिया। देन हम यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हमने नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, अब यहाँ पे आपको अपनी एक मेल आईडी बनानी होगी। अगर आप चाहें तो अपनी पर्सनल बना सकते हैं, वरना यूज मोबाइल पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं यहाँ पे कोई एक मेल आईडी ले लेता हूँ, राजेश मौर्य हमने ले लिया। ऐसे कुछ आप बना लेंगे। ठीक, देन आप नेक्स्ट करेंगे। अगर ये मेल आईडी अवेलेबल होगी तो आपको ये मेल आईडी मिल जाएगी। अब यहाँ पे एक पासवर्ड, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाएंगे ताकि किसी को पता ना लग सके क्या पासवर्ड है। ठीक है, अब चलिए यहाँ पे हम बनाते हैं स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, कोई भी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाएंगे। ठीक, पासवर्ड बनाने के बाद आपको क्या कर देना है, देन आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। चलिए यहाँ पे हम पासवर्ड बना लेते हैं, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाएंगे। देन आप देख सकते हैं पासवर्ड कुछ इस प्रकार से बनाना है। ये एक डेमो पासवर्ड है, ना कि ओरिजिनल पासवर्ड। एक ये डेमो पासवर्ड है। देन आपको कुछ इस प्रकार से पासवर्ड बनाना है, मतलब कैपिटल लेटर भी होने चाहिए, स्मॉल लेटर भी होने चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर होने चाहिए, न्यूमेरिक भी होना चाहिए। देन आप क्या करेंगे, नीचे आएंगे, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यस I am N वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आपकी यहाँ पे गूगल अकाउंट, जो गूगल की जो आईडी थी, जो play store ki id थी, वो यहाँ पे बन चुकी है। आप यहाँ पे देखेंगे, I agree पे क्लिक करेंगे और आपकी यहाँ पे play store ki id बन चुकी है। दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप भी अपने play store ki id को बना सकते हैं। चलिए मैं दिखा भी दूँ, इस पर मैं क्लिक करूँगा, इस पर क्लिक करूँगा, देख सकते हैं जो मैंने आईडी बनाई थी वो बन चुकी है। तो इस प्रकार से आप भी play store ki id को बना सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।